आज के क्लास में हम CUBIC SYSTEM पॉइंट ग्रुप के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों दुनिया में जितने भी CUBIC SYSTEM के मिनरल होते हैं दोस्तों, उनका जो सभी एक्सिस होता है दोस्तों, A one, A two and A three जो एक्सिस होता है दोस्तों, वो सभी इक्वल होते हैं, equal to each other. And all the axis are mutually perpendicular. A one perpendicular to A two, A two perpendicular to A three. दोस्तों ये सभी का बीच में जो एंगल होता है दोस्तों 90 डिग्री होता है। तो सभी CUBIC SYSTEM का एक्सिस जो होता है दोस्तों equal to each other and perpendicular to each other. यहाँ पे तो सिमेट्रिकल एलिमेंट दोस्तों हम देखते हैं, यहाँ पे दोस्तों 13 एक्सिस ऑफ सिमेट्री आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, और यहाँ पे 9 प्लेन ऑफ सिमेट्री और दोस्तों यहाँ पे 1 सेंटर ऑफ सिमेट्री। दोस्तों यहाँ पे एक्चुअली कुछ डायगोनल प्लेन होते हैं। हम इस, अ, जो पॉइंट ग्रुप के बारे में जब डिस्कशन करेंगे दोस्तों, वहाँ पे मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा कैसे कैसे डायगोनल सिमेट्री होता है दोस्तों। तो यहाँ पे चलिए दोस्तों, जितने भी पॉइंट ग्रुप है उसको पहले लिख देते हैं। तो ये टोटल आपको twenty third number of symmetrical element यहाँ पे देखने को मिलेगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ के जो पॉइंट ग्रुप है दोस्तों क्या क्या है यहाँ पे देखिए दोस्तों, 2 3 है। ओके, दूसरे में क्या है दोस्तों, two by M three bar, यहाँ से भी देख सकते हैं। और क्या है तीसरे वाला है four three two, four bar three M, और क्या है दोस्तों four by M three bar two by M. दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कॉमन फैक्टर है दोस्तों, अगर जिसका भी बीच में 3 देखने को मिल रहा है वो CUBIC SYSTEM को बिलोंग करेगा दोस्तों, CUBIC SYSTEM को बिलोंग करेगा। और यहाँ पे हम काम ऑपरेशन कैसे करते हैं दोस्तों, मैं इसके बारे में बताऊंगा थोड़ा। यहाँ पे देखिए एक्स वाई जेड, अब यहाँ पे 2 3 दिया गया है, लेकिन यहाँ पे 4 3 2 ले सकते हैं, ये 4 3 2, ओके कुछ भी ले सकते हैं हम। यहाँ पे जो 3 देख रहे हैं पॉइंट ग्रुप में, जो 3 डिजिट देख रहे हैं दोस्तों, एक्स वाला part A one, A two and A three axis को दोस्तों इंडिकेट करता है। ओके, और दोस्तों ये जो है थ्री फोल्ड सिमेट्री को इंडिकेट करता है। जो 4 एक्सिस होते हैं ना दोस्तों, 4 axis of three fold symmetry को ये दोस्तों इंडिकेट करता है। और दोस्तों ये 6 डायगोनल एक्सिस को ये दोस्तों इंडिकेट करता है। देखिए मैं आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड ले गया दोस्तों, ये 3 एक्सिस को इंडिकेट कर रहा है दोस्तों, ये 4 एक्सिस को इंडिकेट कर रहा है दोस्तों, और ये दोस्तों 6 डायगोनल एक्सिस को, 6 डायगोनल एक्सिस, ओके, ये 3 फोल्ड एक्सिस को, और दोस्तों ये 4 फोल्ड एक्सिस को, 4 फोल्ड।
एक्सिस को ये इंडिकेट कर रहा है। तो इसी के हिसाब से ही हम इनका डायग्राम को सभी हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे दोस्तों। कैसे थ्री फोल्ड, एक मैं एग्जांपल यहाँ पे करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। दोस्तों ये याद रखना क्या फॉर्मूला, फोर थ्री टू। यहाँ पे दोस्तों आपका ए वन, ये वाले पार्ट जो बता रहा हूँ ए वन, ए टू और ए थ्री का काम होगा दोस्तों। इस वाले काम में दोस्तों थ्री फोल्ड सिमेट्री का काम होगा। ओके, जो चार axis of three fold symmetry है, ओके, उसका काम होगा। यहाँ पे दोस्तों सिक्स डायगोनल, सिक्स डायगोनल में डी लिख रहा हूँ। देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन करते हैं, टू थ्री वाला क्वेश्चन। टू थ्री क्या है ये दोस्तों हमारा टू किसको इंडिकेट करता है, A one, A two and A three को। थ्री किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, चार जो थ्री फोल्ड सिमेट्री है, फोर थ्री फोल्ड सिमेट्री जो है दोस्तों उन्हीं को ये इंडिकेट कर रहा है। ओके, और उसके लास्ट में तो कुछ दिया गया नहीं है, डायगोनल यहाँ पे नहीं है। तो चलिए दोस्तों ड्रॉ करते हैं इस फिगर को ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए A one, A two, A three को हम पहले ड्रॉ करते हैं। पहले ए थ्री यही है दोस्तों, ए थ्री हमारा यही है, ड्रॉ कर लिए हम ए थ्री, बस खत्म। ए थ्री दोस्तों टू फोल्ड है तो यहाँ पे टू फोल्ड ड्रॉ कर लिए बस। उसके बाद दोस्तों ए वन ड्रॉ करेंगे, ये आपका दोस्तों ए वन, ओके। उसके बाद दोस्तों ये आपका ए टू और ए वन ए टू भी दोस्तों टू फोल्ड है, यहाँ पे टू फोल्ड दिया गया है दोस्तों, टू फोल्ड को हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, ये हाफ का काम हो गया। ओके, टू का काम दोस्तों हमारा हो गया। इसके बाद दोस्तों ये जो थ्री फोल्ड दिया गया है तो इसका काम दोस्तों अभी नहीं करेंगे, पहले ये सिक्स डायगोनल जो एक्सिस है इसको पहले ड्रॉ कर लेते हैं दोस्तों। प्रोसीजर है ताकि हमें आसानी से इसी प्रोसीजर को अगर फॉलो करेंगे तो आसानी से इसको कर पाएँगे। दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस आप कहाँ पे ड्रॉ करेंगे दोस्तों, सिक्स तो डायगोनल नहीं है लेकिन ओनली दिखाने के लिए हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। ये दोस्तों आपका दो डायगोनल, ये आपका तीन डायगोनल, ओके, और ये दोस्तों आपका चार डायगोनल। यहाँ पे हमने चार डायगोनल, ये दोस्तों पांच छह डायगोनल, डायगोनल हमने ड्रॉ कर लिया। ओके दोस्तों यहाँ पे जो थ्री फोल्ड, जो चार axis of three fold symmetry है दोस्तों, यहाँ पे हम इसको रख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों एक हो गया, ये दो हो गया, ये दोस्तों तीन हो गया, बस ये दोस्तों आपका चार हो गया। ओके दोस्तों ये काम हो गया हमारा।
तो हमने क्या क्या ड्रॉ किया दोस्तों? पहले A one A two A three को ड्रॉ किया। उसके बाद दोस्तों प्रोसीजर बता रहा हूँ। सिक्स डायगोनल एक्सिस को ड्रॉ किया। सिक्स डायगोनल एक्सिस को ड्रॉ करने के बाद दोस्तों थ्री फोल्ड एक्सिस को हमने यहाँ पे ड्रॉ किया। जो चार थ्री फोल्ड एक्सिस है दोस्तों, एक, दो, तीन, चार। पहले हमने A one A two and A three को ड्रॉ कर दिया। उसके बाद दोस्तों सिक्स डायगोनल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः सिक्स डायगोनल को हमने ड्रॉ कर लिया। उसके बाद दोस्तों थ्री फोल्ड एक्सिस को जो चार है, एक, दो, तीन, चार, जो चार है दोस्तों, इनको ड्रॉ कर लिया। उसके बाद दोस्तों नोटेशन देना है। नोटेशन दोस्तों यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं नोटेशन। ओके, व्हाइट में दूँगा। देखिए दोस्तों थ्री थ्री फोल्ड है तो यहाँ पे एक एवरी वन ट्वेंटी डिग्री में दोस्तों ऐसा आएगा। ओके, अगर यहाँ पे थ्री फोल्ड है और यहाँ पे देखिए दोस्तों टू फोल्ड है। ओके, टू फोल्ड के कारण दोस्तों जैसे कि हम टू फोल्ड एक्सिस हम ड्रॉ करते थे यहाँ पे यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे था, तो अगर यहाँ पे अगर टू फोल्ड टू फोल्ड यहाँ पे दिया जाता तो कैसा होता था यहाँ पे दोस्तों, ऐसा होता था, ये सुनो। तो दोस्तों यहाँ पे थ्री फोल्ड में यहाँ पे ऐसा हो रहा है, यहाँ पे टू फोल्ड दिया गया, ये जो थ्री फोल्ड यहाँ पे यहाँ पे रिपीट आएगा, लेकिन कैसा आएगा दोस्तों, ऐसा आएगा, बस हो गया। ओके, तो ये थ्री फोल्ड दोस्तों यहाँ पे भी टू फोल्ड दिया गया है, टू फोल्ड के कारण ये दोस्तों यहाँ पे आएगा, कैसा आएगा दोस्तों, ये देखिए, बस दोस्तों यहाँ पे भी टू फोल्ड दिया गया है तो ये पॉइंट यहाँ पे रिपीट होगा, और नहीं तो ये पॉइंट यहाँ पे रिपीट होगा, कैसा आएगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल है। बस ये दोस्तों हमारा काम खत्म हो गया। बस यही है दोस्तों two three two by M. अब दोस्तों ड्रॉ करेंगे two by M three bar, two by M को ड्रॉ करेंगे दोस्तों, क्या है दोस्तों two by M and three bar. ये दोस्तों A one A two and A three को इंडिकेट करेगा। ये दोस्तों फोर जो चार axis of three fold symmetry है दोस्तों इनको इंडिकेट करेगा। डायगोनल तो यहाँ पे है नहीं तो जीरो। तो दोस्तों पहले काम किसका था दोस्तों, इसका वन, ये टू और ये थ्री में ऐसे काम करेंगे दोस्तों। तो वन में टू बाई एम को ड्रॉ करते हैं दोस्तों। तो टू दोस्तों पहले होता था तो डॉट लाइन होता था, लेकिन अभी टू बाई एम दिया गया है तो मिरर प्लेन है दोस्तों। इसको हम पूरा दोस्तों एक मिरर प्लेन ड्रॉ करेंगे, सॉलिड लाइन पूरा ड्रॉ कर देंगे दोस्तों। ये हमारा टू बाई एम का काम हो गया। <clears throat> मतलब कि ये सी एक्सिस ड्रॉ कर लिए दोस्तों, और दोस्तों ए वन एक्सिस भी हमने ड्रॉ कर लेंगे। ए वन भी तो सॉलिड लाइन, सभी दोस्तों यहाँ पे A one A two A three दोस्तों सॉलिड लाइन होंगे क्योंकि उनके नीचे एक मिरर प्लेन है। ये दोस्तों टू फोल्ड हम बना देते हैं ताकि समझने में आसानी हो पाए। ये हमारा टू फोल्ड दोस्तों काम हो गया। ओके, अब दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस को ड्रॉ करेंगे। ये देखिए पहले रूल, इसको हम अभी टू में सेकंड में फॉलो करेंगे दोस्तों। ये हमारा सिक्स डायगोनल, ये हमारा क्या है दोस्तों, six diagonal, okay six diagonal हो गया, ये चार हो गया और दो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ क्योंकि सिक्स डायगोनल है नहीं, जीरो है, तो यहाँ पे दोस्तों कुछ हम पॉइंट नहीं देंगे, बस सिक्स डायगोनल हो गया। सिक्स डायगोनल में दोस्तों क्या है, हम फोर थ्री फोल्ड सिमेट्री हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। कैसे, यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये दोस्तों एक है, ये दोस्तों आपका दो है, ये आपका तीन है, क्योंकि ये सबसे इजीएस्ट मेथड है, नहीं तो, नहीं तो दोस्तों गलत भी हो सकता है। ये दोस्तों आपका तीन हो गया, सॉरी चार हो गया, four three fold axis of symmetry diagonally. दोस्तों यहाँ पे हम अभी क्या करेंगे दोस्तों, नोटेशन देंगे। पहले दोस्तों आप सी एक्सिस को देखिए, सॉलिड लाइन। जब सी एक्सिस सॉलिड लाइन पे होता है दोस्तों क्या होता है, जब सी एक्सिस दोस्तों सॉलिड लाइन पे होता है इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, एक सर्कल होता है, इसके अंदर डॉट होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों उसी को फॉलो करते हैं, सर्कल डॉट। लेकिन ये जो सर्कल डॉट दोस्तों थ्री फोल्ड के कारण तीन बार रिपीट आएगा यहाँ पे दोस्तों, तीन बार मतलब 120 डिग्री में एक बस हो गया, काम खत्म। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक मिरर प्लेन है, इस मिरर प्लेन के कारण दोस्तों यहाँ पे जो भी होगा यहाँ पे वो सेम टू सेम दोस्तों रिपीट होगा, सेम टू सेम रिपीट होगा, मतलब कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 120 डिग्री 120 डिग्री, बस काम खत्म। दोस्तों यहाँ पे भी एक मिरर प्लेन है, मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे जो होगा दोस्तों यहाँ पे रिपीट हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये एक दो तीन, दोस्तों पोजीशन थोड़ा चेंज मत करना, जैसा है उसी को ही ओनली मिरर इमेज दिखाना है आपको। दोस्तों ये यहाँ पे है तो यहाँ पे वही सेम चीज दोस्तों रिपीट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक, ये दोस्तों यहाँ पे है तो ये चीज यहाँ पे रिपीट हो जाएगा, ये दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, ये दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, बस सिंपल ये मिरर प्लेन है, जैसा है वो ऐसा ही आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। बस यही है दोस्तों आपका two by M three bar. मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया दोस्तों, पहले A one A two A three को ड्रॉ किया। ए वन आप लिख भी सकते हैं, आप लिख भी सकते हैं, ये दोस्तों सी है, ये आपका ए वन है, ये आपका ए टू है, लिख लिए। A one sorry A three, ये ए थ्री है, तो ए वन ए टू को ड्रॉ कर लिए। उसके बाद दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस को ड्रॉ कर लिए, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स डायगोनल हो गया। उसके बाद थ्री फोल्ड यहाँ पे बना लिए, एक दो तीन चार, ओके। थ्री फोल्ड बनाने के बाद दोस्तों नोटेशन देने का काम आता है। थ्री फोल्ड मतलब कि यहाँ पे वो एवरी 120 डिग्री में नोटेशन आएगा। पहले इसका ही काम, जब नोटेशन देना स्टार्ट करेंगे दोस्तों थ्री फोल्ड से ही स्टार्ट करेंगे तो सही रहेगा। थ्री फोल्ड एक दो तीन, बस हो गया, काम खत्म हो गया दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मिरर प्लेन है और टू फोल्ड भी है, मिरर प्लेन है और टू फोल्ड भी है, बट मिरर प्लेन है तो मिरर प्लेन जैसा ही आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों सी एक्सिस जब एक परपेंडिकुलर मिरर प्लेन कट कर रहा है तो दोस्तों ऐसा इमेज आएगा। तो मैंने यहाँ पे ऐसा एक दो तीन एक, दो, तीन, बस यहाँ पे एक इमेज जैसा फॉर्मेशन होगा दोस्तों, मिरर प्लेन इमेज के कारण दोस्तों सब चार जगह ऐसा ही रिपीट आएगा। ओके, उसी इमेज ही यहाँ पे दोस्तों फॉर्मेशन होएगा। ओके, तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है दोस्तों, यहाँ पे फोर थ्री टू दिया गया है। फोर किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, A one, A two and A three को ये इंडिकेट करता है। ये दोस्तों four axis of three fold symmetry को ये इंडिकेट करता है दोस्तों। ये दोस्तों six diagonal axis of two fold symmetry. देखिए दोस्तों यहाँ पे टू दिया गया है, पहले टू नहीं था, पहले टू नहीं था, ओके जीरो था, यहाँ पे दोस्तों टू दिया गया है। तो चलिए दोस्तों हम प्रोसेस को ही फॉलो करते हैं। पहले क्या करना है, A one, A two, A three को ड्रॉ करना है। पहले इसका काम वन, उसके बाद दोस्तों सिक्स डायगोनल, ये दोस्तों टू का काम इसको करना है। पहले इसका काम ये सेकंड में करना है, ये दोस्तों थर्ड में करना है। ओके, जब नोटेशन दिया जाता है तो दोस्तों यहां से ही स्टार्ट करना है, तो यहां से ही आपको स्टार्ट करना होगा। तो चलिए दोस्तों फोर थ्री टू जीरो से स्टार्ट करते हैं। पहले फोर का काम कर लेते हैं दोस्तों। फोर मतलब कि ये दोस्तों आपका ए थ्री एक्सिस ड्रॉ हम कर रहे हैं, ए थ्री एक्सिस हम ड्रॉ ये दोस्तों खत्म कर लिए। ए थ्री, ए थ्री में दोस्तों क्या है, फोर फोल्ड सिमेट्री दिया गया है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा four fold symmetry A three का काम हो गया। अब दोस्तों ए टू ड्रॉ करेंगे, ये आपका ए टू आ जाएगा दोस्तों, ये आपका ए टू बन गया। ए टू दोस्तों फोर फोल्ड, बस फोर फोल्ड ड्रॉ करते जाइए, हो गया दोस्तों फोर फोल्ड। ए वन दोस्तों ये है आपका, ए वन ये है दोस्तों। ए वन में भी दोस्तों फोर फोल्ड के कारण यहाँ पे फोर फोल्ड आया। जब टू था दोस्तों, यहाँ पे जब टू था दोस्तों हम टू फोल्ड ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों फोर के जगह फोर फोल्ड दिया गया है, ये देखिए। ओके, इसी फोर फोल्ड के कारण आप ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ ये सभी फोर फोल्ड। ओके, ये एक का काम तो हो गया हमारा। अब दोस्तों हम सेकेंड में सिक्स डायगोनल एक्सिस को ड्रॉ करेंगे दोस्तों। सिक्स डायगोनल एक्सिस मैं यहाँ पे फिर से ड्रॉ कर रहा हूँ दोस्तों। ये आपका फर्स्ट डायगोनल एक्सिस है, ये दोस्तों आपका सेकेंड डायगोनल एक्सिस है, थर्ड डायगोनल एक्सिस है दोस्तों, ये आपका फोर्थ डायगोनल एक्सिस है, फिफ्थ डायगोनल एक्सिस और दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो डायगोनल एक्सिस आप देख रहे हैं, यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड सिमेट्री भी है डायगोनल एक्सिस पे, तो यहाँ पे टू फोल्ड सिमेट्री को आप ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पे आप ड्रॉ कर सकते हैं two fold symmetry, two fold symmetry यहाँ पे आप नोटेशन दे सकते हैं। ओके, यहाँ पे भी आप दे सकते हैं।
ओके, टू फोल्ड सिमेट्री आपने यहाँ पे नोटेशन दे दिया। देखिए दोस्तों यहाँ पे आप यहाँ पे टू फोल्ड सिमेट्री दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टू फोल्ड सिमेट्री आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ये एक दो तीन चार, इस जगह पे आप टू फोल्ड सिमेट्री दे सकते हैं। अब दोस्तों सिक्स इसका काम खत्म हो गया। अब हम थ्री फोल्ड वाले पे जाएँगे। थ्री फोल्ड के साथ दोस्तों यहाँ पे है थ्री फोल्ड वाला, एक दो तीन, दोस्तों ये हो गया आपका चार। Four axis of three fold symmetry, काम खत्म हो गया। अब दोस्तों हम यहाँ पे नोटेशन देने वाले हैं। देखिए दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस पे टू फोल्ड है, यहाँ पे सिक्स डायगोनल एक्सिस में टू फोल्ड है। तो जब हम यहाँ पे नोटेशन देंगे दोस्तों, कहाँ पे देंगे, यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे नोटेशन देंगे। एवरी 120 डिग्री में ये पॉइंट दोस्तों रिपीट होता था, फर्स्ट में हमने देखे थे, यहाँ पे आप समझ सकते हैं। लेकिन दोस्तों सिक्स फोल्ड होने के कारण और यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड होने के कारण दोस्तों टू फोल्ड होने के कारण दोस्तों ये वाला जो पॉइंट है दोस्तों रिपीट हो जाएगा। कैसे दोस्तों, ये वाला, ये वाला जो पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे टू फोल्ड हो जाएगा, क्योंकि ऊपर में आप देख सकते हैं ये टू फोल्ड दिया गया है दोस्तों। ये जो पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे ऐसे आएगा, ये जो पॉइंट है यहाँ पे ऐसे आएगा, दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पे ऐसे आएगा, बस सिंपल दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों फोर फोल्ड दिया गया है। इसका मतलब यहाँ पे जो भी होगा दोस्तों चार जगह एवरी 90 डिग्री में ये जो सर्कल डॉट सर्कल डॉट यहाँ पे हुआ है दोस्तों, चार जगह भी, यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, यहाँ पे भी ऐसा ही होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। तो ये वाला इस पे ऐसा होगा, उसके बाद एक को ही कर, ड्रॉ करने से आपका सब आइडिया आ जाएगा दोस्तों। बस यहाँ पे जैसा है दोस्तों यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, लेकिन बहुत सारे मेथड है दोस्तों। ये मेथड थोड़ा इजी है इसीलिए मैं इसको बनवाता हूँ। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि फोर फोल्ड होता है ना दोस्तों, फोर फोर, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे ऐसा, यहाँ पे ऐसा, यहाँ पे ऐसा, बस दोस्तों यहाँ पे जो ऐसा बना, फिर ये दोस्तों यहाँ पे रिपीट हो जाएगा। देखिए कैसा बनाते हैं ऐसा, बस ये दोस्तों काम खत्म हो गया हमारा। तो पहले हमने क्या किया दोस्तों, A one, A two, A three को ड्रॉ कर लिया। उसके बाद दोस्तों six diagonal axis, six diagonal axis को ड्रॉ किया विथ टू फोल्ड, हमने सिमेट्री भी दे दिया दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमारा थ्री जो फोर एक्सिस और थ्री फोल्ड थे, ये एक दो तीन चार हमने ड्रॉ कर लिया। उसके बाद दोस्तों सिमेट्रिकल ऑपरेशन किए, ये देखिए एक एक्सिस और यहाँ पे सिक्स डायगोनल एक्सिस के कारण एक फेस दोस्तों रिपीट हो रहा है। ओके दोस्तों इस इमेज को आप स्टडी कर सकते हैं फोर थ्री टू को।
अब हम दोस्तों, अब हम दोस्तों फोर बार थ्री एम को यहाँ पे हम सॉल्व करके देखेंगे दोस्तों। Four bar three and M, ये दोस्तों हमारा A one, A two and A three axis को इंडिकेट करता है। ये हमारा four axis of three fold symmetry को इंडिकेट करता है दोस्तों, और ये हमारा डायगोनल, सिक्स डायगोनल एक्सिस को ये इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों पहले हम किसका काम करेंगे, फोर बार का काम। तो फोर बार के लिए ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सी एक्सिस, सॉरी ये थ्री एक्सिस, ये दोस्तों आपका फोर तो होता तो ऐसा होता, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फोर बार दिया गया है, फोर बार के कारण दोस्तों ये ऐसा बनेगा। ओके, फोर बार दोस्तों ये सी का काम तो हो गया, लेकिन अभी ए वन ड्रॉ करना है दोस्तों, ये आपका ए वन हो गया, ये दोस्तों आपका ए टू हमने ड्रॉ कर लिया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों फोर फोर, क्योंकि A three, A one, A two सभी दोस्तों फोर फोर में क्रिस्टलाइज करते हैं दोस्तों। सेकंड में हम यहाँ पे भी रोटो इन्वर्जन का निशाना लगाएँगे दोस्तों, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, बस इनका काम हमारा खत्म हो गया। Okay, A one, A two, A three हमने ड्रॉ कर लिए। अब दोस्तों सिक्स डायगोनल एक्सिस हम ड्रॉ करेंगे दोस्तों, पहला डायगोनल एक्सिस, और वो भी दोस्तों मिरर प्लेन। छह जो डायगोनल एक्सिस होंगे दोस्तों वो क्या रहेंगे दोस्तों, मिरर प्लेन। तो दोस्तों यहाँ पे डॉटेड लाइन नहीं रहेगा, यहाँ पे आपको पूरा सॉलिड लाइन देखने को मिलेगा। ये एक, ये दो आपका, तीन, चार, पांच और दोस्तों हमारा छह। ये दोस्तों हमारा सिक्स का, इसका काम दोस्तों हम अभी खत्म कर दिए। ओके, मिरर प्लेन को मिरर प्लेन भी बना लिए, बस काम खत्म। अभी दोस्तों हम थ्री का काम करेंगे। थ्री दोस्तों कहाँ कहाँ मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा दोस्तों एक, यहाँ पे भी एक मिलेगा दोस्तों, ये भी एक यहाँ पे, ये भी एक दोस्तों यहाँ पे। ओके, थ्री का भी काम हमारा हो गया। अभी दोस्तों ऑपरेशन करना है, आपको पता है दोस्तों थ्री फोल्ड है दोस्तों, यहाँ पे आपको थ्री फोल्ड ड्रॉ करना है, एक दो तीन। बाय the वे यहाँ पे दोस्तों क्या है, मिरर प्लेन है दोस्तों, मिरर इमेज है। मिरर इमेज के कारण दोस्तों यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, ऐसा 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 इमेज फॉर्मेशन होगा। लेकिन ये दोस्तों यहाँ पे भी बनेगा, बट क्या है कि अभी दोस्तों हम इसको सी एक्सिस के तरफ से दोस्तों यहाँ पे रोटो इन्वर्जन है, सी एक्सिस में क्या है कि टेट्रागोनल जो रोटो इन्वर्जन होने के कारण ये यहाँ पे जैसा भी बन रहा है दोस्तों, ये 90 डिग्री रोटेट करेगा और दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा। 90 डिग्री ये रोटेट करेगा और दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा। अगर ये इमेज दोस्तों रोटेट करेगा 90 डिग्री और इन्वर्टेड हो जाएगा तो कैसे फॉर्मेशन होगा दोस्तों ऐसा। बस अब दोस्तों ये इमेज दोस्तों 90 डिग्री रोटेट करेगा और दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा। 90 डिग्री रोटेट करेगा, इन्वर्टेड हो जाएगा। अगर ये इमेज दोस्तों रोटेट कर लिया और इन्वर्टेड हो जाएगा तो कैसे इमेज फॉर्मेशन करेगा ऐसा। ये दोस्तों एक हो गया। और ये देखिए 90 डिग्री रोटेट करेगा, 90 डिग्री रोटेट करेगा और दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा। 90 degree rotate inverted, rotate inverted, तो कैसा इमेज बनेगा? ये फिगर इन्वर्टेड हो रहा है यहाँ पे, तो दोस्तों ऐसा बनेगा। बस यही है दोस्तों फोर बार थ्री एम। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं वही इमेज यहाँ पे कैसे बना है दोस्तों। ओके, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मैं उसका अपोजिट बना दिया। ओके, इसको हम बोलते हैं हेक्सा ऑक्टाहेड्रॉन। सभी दोस्तों CUBIC SYSTEM के जितने मिनरल आप देख रहे हो पॉइंट ग्रुप दोस्तों सभी क्लोज फॉर्म है। ये क्लोज, ये क्लोज, ये क्लोज, ये क्लोज, सभी दोस्तों यहाँ पे आपको क्लोज फॉर्म ही देखने को मिलेंगे। अब हम लास्ट वन को ड्रॉ करेंगे दोस्तों, four by M, three bar two by M. Four by M चलिए दोस्तों ड्रॉ करते हैं। ये दोस्तों A one, A two and A three को इंडिकेट करता है। ये आपका सिक्स डायगोनल एक्सिस को इंडिकेट कर रहा है दोस्तों, जो कि टू फोल्ड भी है और मिरर प्लेन परपेंडिकुलर भी है। और ये तो आपको पता है फोर थ्री फोल्ड सिमेट्री को ये इंडिकेट करता है। तो चलिए A one, A two, A three draw करते हैं दोस्तों। यहाँ पे A one, A two, A three draw करते हैं। पहले ए थ्री से स्टार्ट किया जाता है दोस्तों। ए थ्री हम यहाँ पे ओके थोड़ा सा यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारा ए थ्री का काम हो गया। बट ए थ्री दोस्तों मिरर प्लेन है। ए थ्री दोस्तों क्या है? मिरर प्लेन। तो दोस्तों ये डॉटेड लाइन नहीं होगा, सॉलिड लाइन होगा। ये हमारा बन गया दोस्तों क्या? सॉलिड लाइन। ये दोस्तों आपका फोर। अब हम ए वन ए टू भी इसके साथ ही ड्रॉ करेंगे दोस्तों। ए वन भी सॉलिड लाइन बनेगा, अगर ए थ्री भी बन रहा है तो ए वन भी सॉलिड लाइन बनेगा दोस्तों। ये हमारा ए वन सॉलिड लाइन बन गया, ये हमारा ए वन सॉलिड लाइन बन गया। अब हम ए टू को भी सॉलिड लाइन बनाएँगे दोस्तों, ए टू, बस ये हमारा सॉलिड लाइन बन गया दोस्तों। ये हम फोर फोर सिमेट्री दे दिए, बस हो गया। अब हम six diagonal two fold symmetry with mirror plane, mirror plane है दोस्तों सिक्स डायगोनल, तो डॉटेड लाइन तो नहीं बनेगा आप दोस्तों, सॉलिड लाइन बनेगा यहाँ पे, सॉलिड लाइन। ये दोस्तों आपका एक दो तीन चार पाँच और दोस्तों हमारा छः। छः दोस्तों आपका सॉलिड लाइन बन गया। ओके, और ये इसमें दोस्तों टू फोल्ड भी दिया गया है, आप देखिए। मिरर प्लेन तो काम हो गया, टू फोल्ड भी दिया गया है, तो टू फोल्ड भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये दोस्तों आपका टू फोल्ड भी बन गया, ये हो गया आपका टू फोल्ड। अब दोस्तों थ्री बार का काम यहाँ पे हम करेंगे, थ्री बार का काम यहाँ पे करते हैं दोस्तों। ये देखिए थ्री बार, लेकिन यहाँ पे थ्री बार के कारण रोटो इन्वर्जन हो जाएगा दोस्तों, रोटो इन्वर्जन। ओके, सभी होगा दोस्तों, रोटो इन्वर्जन होता है थ्री बार। मैं दूसरा कलर इस्तेमाल करूंगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों थ्री बार, ये हो गया हमारा थ्री बार का काम। अब दोस्तों हम यहाँ पे ऑपरेशन करेंगे। तो थ्री बार के लिए दोस्तों जनरली आपका क्या होता है, एवरी 120 डिग्री में ऐसा होता था, लेकिन यहाँ पे पॉइंट देंगे दोस्तों। ये, ये पॉइंट दोस्तों क्या करेगा, 120 डिग्री रोटेट करेगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा। ये 120 डिग्री रोटेट करेगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा। तो ये इमेज अगर रोटेट करेगा 120 डिग्री और इन्वर्टेड होगा तो यहाँ पे इमेज बनाएगा, और कैसे बनाएगा दोस्तों, ऐसे बनाएगा। ये सेम इमेज दोस्तों 120 डिग्री रोटेट करेगा यहाँ पे और इन्वर्टेड हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे ऐसे इमेज बनेगा। ये भी सेम 120 डिग्री रोटेट करेगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा, तो यहाँ पे बनेगा दोस्तों कैसा इमेज, ऐसा। ये दोस्तों रोटेट करेगा 120 डिग्री लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा यहाँ पे, ऐसा इमेज बनेगा दोस्तों। ये पॉइंट रोटेट करेगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे ऐसा इमेज आएगा। बस काम हो गया। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप सी एक्सिस को देखिए, सी एक्सिस को देखिए दोस्तों, पूरा सॉलिड लाइन है दोस्तों। सी एक्सिस सॉलिड लाइन होने के कारण दोस्तों यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, सभी में दोस्तों एक यहाँ पे पॉइंट पे ऐसा, एक पॉइंट पे दोस्तों ऐसा ऐसा। ओके, सी एक्सिस क्या है दोस्तों, सॉलिड लाइन होने के कारण, sorry A three axis solid line होने के कारण दोस्तों यहाँ पे सभी इमेज दोस्तों ऐसा बनेंगे। और दोस्तों यहाँ पे मिरर इमेज भी है। यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये वाला मिरर इमेज आप देख सकते हैं, ये वाला। इसके कारण दोस्तों ये इमेज दोस्तों सब जगह रिपीट भी होगा। ओके, तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं ऐसा।
बस। दोस्तों, यहाँ पे भी एक मिरर इमेज है तो ये इमेज दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा। ओके, ये यहाँ पे भी एक मिरर इमेज है दोस्तों, ये इमेज दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो यही है दोस्तों CUBIC SYSTEM, जहाँ पे हमने फोर बाई एम का काम किया, जो कि हमने पूरा सॉलिड लाइन बना के A one A two A three solid line बना दिए। उसके बाद दोस्तों six diagonal axis mirror plane बना दिए, एक दो तीन चार पाँच छः, जो भी टू फोल्ड है यहाँ पे टू फोल्ड भी दे दिए दोस्तों। और थ्री एक्सिस एक दो तीन चार, इसका भी काम हमने कर लिया। और दोस्तों यहाँ पे हमने नोटेशन दिया था, लेकिन सी एक्सिस ऐसा होने के कारण सब में ऐसा पॉइंट आ रहा है, और दोस्तों यहाँ पे सॉलिड लाइन होने के कारण ये इमेज फिर से रिपीट होगा। तो ये इमेज सभी जगह दोस्तों with in the quadrant repeat हो रहा है दोस्तों, और सभी क्वाड्रेंट में सेम इमेज ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यही था दोस्तों CUBIC SYSTEM। तो इसको थोड़ा आप प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी रहे दोस्तों। Thank you.